है यह यह पना नहीं है है कि अर भी रृति ऐस्व ज़ूराओ इस विल्कम टू माई की चैनि कैसे हो आप सब आज में बनाऊंगी रोटी पीजा यह बहुत शिम्पल और एजी रेसिपी है तो चलिए फ्रेंट शूरू करते हैं आज की रेसिपी चलिए friends आज हम बनाएंगे रोटी पीजा, रोटी पीजा बनाने के लिए समसे पहले मुझे चाहिए रोटी friends अम रोटी का पीजा इसलिए बना रहे हैं क्योंकि रोटी जो है वो हमारे बच्चे असानी से नहीं खाते हैं आगर हम उन्हें रोटी का पीजा बना कर दें गे तो हमारे बच्चे इस ताइसली खाएंगे और आसानी से खाएंगे वो बहुत ही पसंद भी आएगा दो रोटी पिचर बनाने के लिए यहां पर वीबा पिचर पास्थर सोस डिया है आप चाहे तो जिस भी ब्रैंड कर लेंसकते हो उसके सासत मैंने आप यह चिली पेट लिया है अगर आपका बचा मिर्च खा रहा है तो आप यह डालिए गा नहीं तो आप से अरणे के सब्सक्रिये मैं साथ पूर्ट इसा जाए है। थोड़ दो इसे मैंने भूल कर लिया है। तो चलिए बूल बाद में गर्ट करेंगी तो चलिए पर शुरू करते हैं रेसीपी फ्रेंट्स मैं पीजा को तवे पर भी बनाना बताऊंगी और ऑँवन में चानल एक मींट बन जाया है और तवे पर भी से बनने में एक से देड़े मिन लगे कैँए उसे जादा समय बिलकुल भी नहीं प्रेंड ये इंस्टेंट और बहुत जल्दी बनने वाली जैसे बीज़ाए आप जल्दी से सब्चिया कट कर लीजिए और इस रोटी के ओपर फेला दीजिए और उसे तवे पर एक देट मिनट के लिए रखती आपका पीजा है तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं पीजा अब करण की Bron Hai, यहां पर मैंने इस रोटि यहां यहां पर मैंने दो रोटियां लीएं एक एक रोटि को मैं तवे पर बनाऊंगी और दूसरी रोटि को मैं बनाऊंगी यहां दो फॉन पहले रोटी बनाकर रखते tark तवा लिया है, पहले मैं इस तवे को अच्छे से कैस के अपर गरम कर दूगी, इस तरह से, तवा मुझे गरम चाहिए, मैं निल्यम लेम पर इस तवे को गरम करूँगी, मैं तवे को चड़ा दिया है, उसके साथ साथ मैं इस रोटी के पीज़क, इस रोटी को मैं रेडी कर जिससे मैं इस रोटी के उपर इस सोस को हिला दूँगी इस तरह से अगर निर्च खा रहा है तो आप ज्यादा सोस लगाईएगा नहीं तो आप इसे थोड़ा कम ही लगाईएगा आप इसे बरीक्वास्ट में बडव को भी सर्व कर सकते हो बड़ो को भी बहुत ज्यादा पसंड आता है हिए तो मेरे हजबन को ज्यादा पसंड भी है नुक्सान भी नहीं करता है Not कि इस्में मैदा बिल्कूल भी नहीं है इसके साथ Сब्साथ मैंने चीज को फिल ऋछा बाउल में ताल दीजियेगा और अच्छी से मिक्स कर लेजियेगा इसे क्या होगा? आपका एक तो सम्या भी बचेगा मैंने एक स्पून ले लिया है उससे मैं इन सब को मिक्स कर रही हूं यह देखिए अब मैं क्या करूंगी इधर मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है क्योंकि मेरा तवा एक तम से रेडी हो चुका है अब मैं इससे इस रोटी के ओपर फेलाऊंगी वैसे प्रैन एक एक को फेला रहे हो तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और यह इसमें हर एक पीसिस सेट हो जाएगा यह देखिए इस तरह से इसके बाद मैं क्या करूंगी मैंने जो एक चीज लिया है मैं इस चीज को इसके ओपर ग्रेट कर दूंगी इस तरह से देखिए प्रैन कि देखिए हमारी एक रोटी बनकर फिल्कुल रेडी हो चुकी है मैं इसी तरह से मैं दूसरी रोटी को भी रेडी कर दूंगी यह देखिए अब मैं इस वाले पीचर को तवे पर रखूँगी तवा एकदम से करम हो चुका है अब मैं इस तवे पर खाफ टेब स्पून के आस्पर घी लगाएंगे इस तरह से तरह से तवा हमारा गरम है और इसे हमें रोटी को नीचे से नहीं जलने देने के लिए मैं क्या करूंगी मैंने आपर एक हलका सा और पानी लिया है और उसे मैं इस तरह से चारो परोनों में स्प्रेट कर दूंगी ताकि जो इसके स्पीम मनें के निकले और इसे मैं कवर अच्छी में हमारा जो चीज है वो मैल्ट हो जाएगा और हमारी रोटी सोफ्ट की सोफ्ट रहेगी वो कड़क बिल्कुल भी नहीं बनेगी फ्रेंड्स आप जरू ट्राइक कीज़ेगा इस चीज को जब तक हमारी यह रोटी त्यार हो रही है पहले मैं इस रोटी को त्या कषायई है और मैं हमारा रोटी पीजा बनकर जोन एक डम से रेडी है जब चली संधून और हमें इस निकाल लेकी हमें है करेंकर नैकलिगा मेर किवह निकाल doubtsbflower जी देखिए रोटी पीजा बनका एकदम से रेडी है आप इसे जरूर ट्राइ किजिएगा अब मैं आपको ओवन में रोटी पीजा बना कर दिखा दिया हूँ मैंने के मेरा ओवन मैंने कि इत्ते हैं इसमें एकसी प्रेट को बटा दिया है मैंने यहाँ लोटी पीजा करेक्षा थी प्लीमिक प्लीट है इसके ऊपर आपका एक है इसके सासीibl Detkt दिया है ओवन का मैं शिरफ इसी एक से डेड़ मिनट तक एक मिनट और सुरी मैं यहाँ पर वन मिनट और सेकंड बनाऊंगी कि देखिए डेड़ मिनट एक मिनट बार मैंने से स्टार्ट कर दिया और आप देख पा रहे हो हमारा पीजा अंदर प्लेट गूम रहा है यह देखिए फैंस चार तीन दो एक एंड होगा आपको ओपन करके प्लाती है आप देख पा रहे हो चीज हमारा तुपने अच्छी तुरह से मैल्ट हो चुका है और यह हमारा रोती-पीजाबन को एक दम से इड़ी है आप इसे गरमा गरम सर्व किजेगा इखिए हैं लेड़ मिनट में हमारे रोती-पीजाबन का तैयार हो गया है आप इसे बच्चों को सर्फ कीजिए बढ़ों को सर्फ कीजिए बहुत टेस्टी बनता है यकीन मानियो फ्रेंड्स तो चल अगर आपको मेरी जैसे भी पसंद आ रही है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए गा पीजा बनकर हमारा रेड़ी है अब हम इसमें थोड़ा सा चिली फलेक्स और और्गेनो डाल देंगे यह देगी फ्रेंड्स पीजा बिलकुल बनकर त्यार है आप इसे बच्चों को बड़ों को किसी को भी सर्फ कर सकते हो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए गाए शेयर कीजिए गाए और मेरे जानले को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्लीज प्लेज मुझे कमन्ट चेक्शन में जरूर बताएगा कि आपको यह मेरी रेसिपी कैसी तो में ते बिल्टे प्ली रेसिपी में तब तब तक के लिए बबाए